आज है संडे और संडे कमेंट बॉक्स में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में चर्चा की जाएगी जिनकी प्रेगनेंसी का सेवन, एट और नाइन मंथ चल रहा है, उनके लिए इस वीडियो में चर्चा की जाएगी। और साथ ही साथ कुछ महिलाएँ होती हैं जिनको नॉर्मल डिलीवरी के नाम से ही डर लगता है। अगर आपने ये वीडियो लास्ट तक देख लिया तो अब आपको डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि नॉर्मल डिलीवरी से डरना बेवकूफ़ी ही होगी। और कई बार कुछ महिलाएँ क्या होती हैं, नॉर्मल डिलीवरी से डर कर सी सेक्शन करवा लेती हैं और बाद में वो किन मायनों में पछताती हैं वो भी चर्चा किया जाएगा। और नॉर्मल डिलीवरी के लिए आपको क्या करना है इस बारे में भी बात किया जाएगा। मैं मेरा कुछ पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊंगी, आपके अंदर के डर को ओवरऑल इस वीडियो में मैं भगाने वाली हूँ। तो चलिए गई, इस वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस वीडियो में मेरी कुछ सब्सक्राइबर हैं, उनके भी एक्सपीरियंस को मैंने यहाँ पिक करने की कोशिश की। तो चलिए गई, मैं वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। मैं हूँ श्वेता और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Prime Mom चैनल में। पहली बार अगर आए हैं चैनल पर तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक कीजिएगा। यहाँ हम सबसे पहले बात करते हैं नॉर्मल डिलीवरी के लिए। देखिए, नॉर्मल डिलीवरी के लिए हम पूरे महीने सोचते हैं, कहने का मतलब कि पहले महीने से लेकर नौवें महीने तक सोचते हैं। लेकिन जब नॉर्मल डिलीवरी का समय आता है, कहने का मतलब लास्ट महीना चल रहा होता है, तो हमें डर लगता है। क्यों डर लगता है? दर्द से डर लगता है कि बहुत ज़्यादा दर्द होगा। तो यहाँ मैं आपका एक डाउट क्लियर कर दूँ कि किसी महिला को नॉर्मल डिलीवरी में ज़्यादा दर्द होता है, वहीं किसी महिला को नॉर्मल डिलीवरी में कम दर्द होता है। अब है कि यहाँ हम सबसे पहले जानना चाहेंगे कि जिन महिलाओं को नॉर्मल डिलीवरी में कम दर्द होता है वो कैसी महिलाएं होती हैं, उनकी क्या-क्या एक्टिविटियाँ होती हैं जिस कारण से उनको कम दर्द होता है। देखिए, नॉर्मल डिलीवरी की टाइमिंग जो है वो आपको ऑलरेडी पता है, तीन चार घंटे से लेकर चौबीस घंटे के बीच नॉर्मल डिलीवरी कराई जाती है। देखिए, जिस महिला की महिला की जो डिलीवरी है वो बहुत जल्द हो जाती है तो इसका मतलब वो आपसे बताएगी कि उसे कम दर्द हुआ। लेकिन वही जिस महिला की डिलीवरी चौबीस घंटे, बीस घंटे, पंद्रह घंटे, बारह घंटे चली, इतने समय तक उसे दर्द हुआ, तब जाके उसकी नॉर्मल डिलीवरी पॉसिबल हो पाई। वो आपको बताएगी कि उसको ज़्यादा दर्द हुआ। मेरे टाइम क्या हुआ, साढ़े तीन घंटा हुआ, तो मैं आपको बताऊंगी कि कम दर्द होता है। तो ये सब टाइमिंग का चक्कर है। जो ज़्यादा दर्द झेलता है वो ज़्यादा दर्द बताता है, वो जो कम दर्द झेलता है वो कम दर्द बताता है। तो अब हम यहाँ सबसे पहले जानेंगे कि कम दर्द और बहुत जल्द डिलीवरी कैसे हो जाती है। इसका जो प्रक्रिया है वो स्टार्टिंग से ही चलता है। जब आपको लेबर पेन आने लगता है उस सेम समय में आपको क्या करना है कि सॉलिड डाइट को स्टॉप कर देना है। खाने का मतलब रोटियां और चावल नहीं खाना है। आपको उस टाइम हल्का गर्म दूध पीना है। आपको चाहे तो आप जूस पी सकती हैं, लेकिन फ्रीज का जूस मत पीजिए, नॉर्मल टेम्परेचर का आप चाहे तो जूस भी पी सकती है। और साथ ही साथ कोशिश कीजिए कि आप घी वगैरह भी दूध में ले, ले सकती है, लेकिन आप सॉलिड डाइट, रोटियां मत खाइए, चावल मत खाइए या पूरी थाली खाना मत खाइए। कई बार हम पूरी थाली खाना खा ले खाने लगते हैं कि बहुत सारा एफर्ट लगाना है हॉस्पिटल जाकर, तो ऐसा कुछ आप मत कीजिए। लिक्विड डाइट पर रहिए। लिक्विड डाइट पर रहने के कारण क्या होता है, आपके पेट में बहुत अच्छा खासा स्पेस बना रहता है बच्चे को बाहर निकलने में, तो ज़्यादा आसानी होती है। और साथ ही साथ जैसे ही लेबर पेन आता है उस सेम समय से आपको क्या करना है, खड़े रहना है। लेबर पेन आने के बाद ना तो सोना है ना तो बैठना है। मैंने बहुत सारी महिलाओं को देखा है कि वो सो जाती है, वो पड़ जाती है, रोने लगती है, बैठ जाती है, बस यही सिचुएशन बिगड़ जाती है। क्योंकि लेबर पेन आने का मतलब क्या होता है, वो कब आता है, जब भी बच्चा जो है वो आपके सर्विक्स के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर डालता है, बहुत ज़्यादा प्रेशर डालता है, तभी जाकर एमनियोटिक फ्लूइड फटता है या सर्विक्स ओपन होना स्टार्ट होता है, तो वो बच्चा खुद बाहर आना चाहता है। ठीक है, आपकी अब हेडक नहीं है, वो बच्चा बाहर आना चाहता है, इसलिए आपका शरीर जो है इस तरह के इंडिकेशन दे रहा है और आपका सर्विक्स ओपन होना स्टार्ट हो रहा है। तो इस चीज़ में आपको क्या करना है, सपोर्ट करना है और ना कि आपको सो जाना है। और जब भी आप खड़े रहते हैं तो अच्छा खासा ग्रेविटेशनल फोर्स जो होता है वो आपके ऊपर लगता है। जब आप खड़े रहते हैं तो बच्चा नीचे में बहुत जल्द सरकता है, नीचे में बहुत जल्द जाता है। तो कहने का मतलब है कि यहाँ आपको यही एफर्ट लगाना है कि खड़ा हो हुए रहना है, घूमते रहना है, टहलते रहना है। अगर आपको टहलने में डर लगता है तो आप दीवार पकड़ के खड़ी हो सकती हैं। मेरी बहुत सारे सब्सक्राइबर ने ये चीज़ें बताई कि लेबर पेन आना स्टार्ट हुआ, वो दीवार के सहारे दो तीन घंटे चार घंटे तक खड़ी रही क्योंकि वो टहल नहीं पा रही थी, उनसे नहीं हो पा रहा था, उन्हें डर लग रहा था। तो आप भी इस तरह की चीज़ों को अपनाइए और हिम्मत को बना कर रखिए। जब तक आपकी डिलीवरी नहीं हो जाती तब तक हिम्मत को बना के रखिए और डरिए मत। हंसते हुए हॉस्पिटल जाइए और प्यारा सा अपना बच्चा लेकर आइए, लेकिन इसमें बीच में डरिए मत, सिर्फ बच्चे के बारे में सोचिए जब भी आपको लेबर पेन स्टार्ट होता है कि अब आप अपने बच्चे से मिलने वाली है। I think guys यहाँ मैंने आपके सारे डाउट को क्लियर किया, कुछ साइंटिफिक रीज़न मैंने बताया, कुछ अपने एक्सपीरियंस, कुछ सब्सक्राइबर के एक्सपीरियंस बताया। अगर सब कुछ अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिएगा और जाते हुए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।